हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टो निशी जॉम नीटिंग फ्रेंड्स आज देखिए मैं आपको ये वाली बबल वाली पैटर्न बताऊंगी फ्रेंड्स इस पैटर्न को बनाने के लिए जो है हमें 17 के मल्टीपल में फंदे चाहिए और दो फंदे हमें एजेज के लिए चाहिए फ्रेंड्स ये जो पैटर्न है वो 12 सिलाइओं में बन करके कम्प्लीट हो जाएगी इस पैटर्न को आप लेटिज काडी गंज में, बच्चों के फ्रॉक में या फिर अगर आप कोई शॉल बना रहे हैं तो उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप बॉर्डर के रूप में भी इसे अप्लाई कर सकते हैं तो फ्रेंड्स चलिए इसे हम स्टार्ट करते हैं इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लेजेगा जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहेगे पहला फंदा हम उतार लेंगे उसके बाद क्या करेंगे कि हम एक फंदा इस परकार से सीधा बुनेंगे यह हमने एक फंदा सीधा बुन लिया है फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे और फिर हम एक फंदे यहाँ पर और जो है इस परकार से सीधा बुनेंगे यह हमने बुन फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे, दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो फिर हम उनको पिछे लेकर के जाएंगे, एक फंदे सीधे बनाएंगे फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे, और दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे फिर हम उनको पिछे लेकर कर जाएंगे एक फंदे सीधे बनाएंगे फिर हम उनको आगे लेकर कर आएंगे दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे एक और ये दो फिर हम उनको पिछे लेकर कर जाएंगे एक फंदे हम सीधे बनाएंगे फिर उनको आगे लेकर के आएंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर हम उनको पीछे लेकर के जाएंगे, एक फंदे सिधे बनाएंगे, फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे, और दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, फिर से हम उनको पीछे लेकर के जाएंगे, और एक फंदे हम सिधे बनाएंगे यह देखिए हमारा एक पैटर्न जो है यहां पर complete हो गया यह देखिए यहां से लेकर के हमारा यहां तक का 17 फंदे हमने बुन लिये हैं 2 4 6 8 10 12 14 16 17 यह 17 फंदे हमने बुन लिये हैं यह जो जाली वाला पैटर्न है यहां से आप देख सकते हैं कि 17 फंदे हमारे हो गए हैं अगर आप इसे छोड़ दे तो यहां से हमारे 17 फंदे भी हैं क्योंकि यह तो हमारा जो जाली है तो यह तो हमारा बढ़ेगा ही बढ़ेगा फंदा तो आप यहां तो दोनों जो है यहां से हटा करके आप 17 फंदे मान लेजें या फिर इस से आप मिला करके तो एक फंदे तो हमारे जाली पड़े हैं यहां पर तो 17 फंदे हमने बुन ले यह हमने यह वाली पैटर्न अश्टार्ट की है देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 हमारी सिधी सि है हमारे उल्टे फंदे यहीं हमने एक पैटन जो है यहां से लेकर यहां तक वह हमने कंप्लीट किया है अब देखिए यहां से हमारे यहीं वाली पैटन सेम रिपीट होगी बस थोड़ा सा चेंजिंग होगा देखिए उन को हम आगे लाएंगे और एक फंदा हम इस प्रकार स सीदा बनें यहां यहां पर इस प्रकार से सीदा बनेंगे यह देखिए यह हमने स्टार्ट किया था वह हमारे इदर से रिपीट और तो देखिए यह हम ने कर लिया फिर उन अगे लेकर के आएंगे, दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, फिर हम उनको पीछे लेकर के जाएंगे, एक फंदे सीधे, फिर उनको आगे लेकर के आएंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर उनको पीछे लेकर के जाएंगे, और एक फंदे सीधे बनाएंगे, फिर उन Korean को आगे लेकर के आएंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे को मिश्च coworkers को पीछ ले कर जाएंगे एक फंदे सिधे बनाएंगे और एक कुण्दे हम सिध resembles 2014-2021 और श्रीन इहां दाएंगे यहां दो इंन हैं हमारी चूणwright हो गई है यह देखिए यह जो जाली वाली pattern है इस side की यहां तक हमने complete कर लिया अब फिर आगे वही वाली process हमारे repeat होने चलेगी जो हमने यहां से start किया था तो row first जो हम इसी परकार से complete करेंगे पूरा यह देखिए friends row first जो हमारी कब बन कर complete हो गई है row second देखिएगा जो फंदा में जैसा दिख रहा है उसी परकार से हम row second में बनेगे तो यह देखिए पहला फंदा मुतार लेंगे और तीन फंदे हम उल्टे बनेगे एक दो और यह तीन तीन फंदे हमने उल्टे बन लिये हैं फिर हम उनको पीछे लेकर कर जाएंगे दो फंदे हम सीधे बनेगे एक दो फिर उनको आगे लाएंगे एक फंदे हम उल्टे बनेगे एक फिर हम उनको पीछे लेकर कर जाएंगे दो फंदे सीधे एक दो फिर हम उनको आगे लेकर कर आएंगे एक फंदे हम उल्टे बनेगे फिर उनको पीछे लेकर के जाएंगे दो फंदे सीधे एक और ये दो फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे एक फंदे उल्टे फिर उनको पीछे लेकर के जाएंगे दो फंदे सीधे एक और ये दो फिर उनको आगे लेकर के आएंगे एक फंदे उल्टे पिर उनको पीछे लेकर करके जाएंगे दो फंदे सीधे फिर हम उनको आगे लेकर करके आएंगे और इसके बाद हम 5 फंदे उल्टे बुनेंगे एक दो तीन छार पांच ये जो हमारी बीच वाली है वो हमारी 5 फंदे सीधे बने क्योंकि दोनों साइड हमारे जाली है तो दो हमारे जाली हो गई और तीन फंदे हमारे एजिज वाले हो गए तो पांच फंदे हमने सीधे बुने हैं अब क्या करना है फिर से हम उनको पीछे लेकर कर जाएंगे दो फंदे सीधे फिर उनको हम आगे लेकर के आएंगे, एक फंदे उल्टे, फिर उनको पीछे लेकर के जाएंगे, दो फंदे सीधे, फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे, एक फंदे उल्टे, फिर उनको पीछे लेकर के जाएंगे, दो फंदे सीधे, फिर उनको आगे लेकर के आएंगे, एक फंदे उल्टे, फिर उनको पीछे लेकर कर जाएंगे, दो फंदे सीधे, फिर उनको हम आगे लेकर कर आएंगे, एक फंदे उल्टे, फिर उनको पीछे लेकर कर जाएंगे, फिर उनको हम आगे ही रखेंगे, और यहां से हमारा पांच फंदा उल्टा बनेगा, एक, दो, तीन चार और ये पांच पांच फंदे हमने उल्टे बुन लिये हैं अब पूरी प्रोसेस जो है मीशी परकार से रो सेकें कम्प्लीट करेंगे रो थाट देखिएगा फ्रेंड्स पहला फंदा हम उतार लेंगे उसके पाद हम दो फंदे सिधे बुनेंगे एक और ये दो दो फंदे हमने सिधे बुन लिये हैं उनको हम अपनी और करेंगे एक फंदे हम इस परकार से सीधा बुनेंगे उसके बाद फिर हम उनको आगे लाएंगे और दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे एक और ये दो दो फंदे हमने उल्टे बना लिए हैं, उनको पीछे लेकर कर जाएंगे, एक फंदे सीधे बुनेंगे, फिर हम उनको आगे लेकर कर आएंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक और ये दो, दो फंदे हमने उल्टे बुन लिए हैं, फिर हम उनको पीछे लेकर कर जाएंगे, एक फंदे सीधे बुनेंगे, फिर हम उनको आगे लेकर कर आएंगे, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, फिर हम उनको पीछे लेकर कर जाएंगे, एक फंदे सीधे, फिर हम उनको आगे लेकर कर आएंगे, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो उनको पीछे लेकर कर जाएंगे एक फंदे सीधे फिर हम उनको आगे लेकर कर आएंगे दो फंदे उल्टे फिर हम उनको पीछे लेकर कर जाएंगे एक फंदे सीधे अब देखे यहां पर हमारी जाली है तो यह देखी, यही जाली हमारी यहाँ पर किरियेट होगी तो देखी हर सिलाई में जो है, हर पहली, तीसरी, पाचवी, साथवी, नौवी, इगारवी सब सिलाई में हमारे जहें, दो-दो फंदे बढ़ते जाएंगे तो जब हमने फर्स्ट में स्टार्ट किया था, तो हमारे एक फंदे यहाँ पर हमने सिधे बुने थे अब क्या करेंगे, कि हम यहाँ पर जाली डालना है, तो फंदे हम आगे करेंगे और तीन फंदे सिधे बुनेंगे क्योंकि ये तीसरी सिलाई है तो हम तीन फंदे सिधे बुनेंगे पांचवी सिलाई में हम यहाँ पर पांच फंदे सिधे बुनेंगे यहाँ तक तो हमारी किरियेट हो गई पिर जाली के सामने हम जाली डालेंगे और तीन फंदे सिधे बुनेगे एक दो और ये तीन तीन फंदे हमने सिधे बुने हैं अब देखिए यहां पर भी जा ली है तो हम उनको आगे लाई करकर आएंगे और एक फंदे हम यहां पर सिधे बुनेगे यह देखिए तीसरी सिलाई में हमने यहां पर तीन फंदे सिधे है पांच वी सिलाई में हम पांच फंदे सिधे बुनेंगे इस आपको नवी सिलाई तक ही इस प्रकार से बुननी है, इकारवी सिलाई थोड़ी सी डिफेरेंट है, वो मैं बताऊंगी आपको, तो इस प्रकार से देखिए, उनको आगे लेकर के आएंगे, दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे, फिर हम उनको पीछे लेकर के जाएंगे, एक फंदे सीधे, फिर हम उनको आगे लेकर के दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे, फिर हम उनको पीछे लेकर के जाएंगे, एक फंदे सीधे, फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर हम उनको पीछे लेकर के जाएंगे, एक फंदे सीधे बुनेंगे, उनको आगे लेकर के आएंगे दो फंदे उल्टे बुनेंगे एक और ये दो फिर हम उनको पीछे लेकर के जाएंगे एक फंदे सिधे फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे और दो फंदे उल्टे फिर हम उनको पीछे लेकर के जाएंगे एक फंदे सिधे फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे और यहां पर देखिए फिर से हमारी जाली है तो हम यहां पर तीन फंदे सिधे बुनेंगे जो हमने अभी यहां पर बताया था वही प्रॉसेस हमें यहां भी करनी है तो पूरी प्रॉसेस हम इसी परकार से कंप्लीट करेंगे रो थर्ड रो फिफ्ट देखिएगा पहला फंदा मुतार लेंगे और यहां पर हम जो है तीन फंदे सिधे बुनेंगे एक दो तीन फंदे हमने सिधे बुन लिये हैं फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे और एक फंदा हम यहां पर इस परकार से सिधा बुनेंगे फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे और दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे एक और ये दो फिर हम उनको पीछे लेकर के जाएंगे एक फंदा सीधा बुनेंगे फिर हम उनको आगे लेकर के आएंगे दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे ये जो पैटर्न हमारा चल रहा है इसी परकार से हम यह तक बुनते जाएंगे जहां तक हमारी जाली है जो हमारा जैसा फंदा दिख रहा है उसी परकार से हम इसे बुनेंगे फ्रेंड्स हमारा जो है एक और चैनल है नीसी जॉम लाफ स्टाइल वो हमने अभी रिसेंटली स्टार्ट किया है तो प्लीज फ्रेंड्स आप उसे भी जा करके एक और विजिट कीजिएगा आप लोगों ने मेरे इस चैनल को बहुत ही प्यार दिया है एक फैमली की तरह आप को जो भी परिशानिया होती है वो मुझे कमेंट कर देते हो और मुझे बहुत ही अच्छा लगता है जब आप कमेंट करते हो तो प्लीज फ्रेंड्स आप उस चैनल को भी जा करके एक वर विजिट कर जिएगा और आपको उसमें भी जो प्रॉब्लम आएगी जो प्रॉब् जाली डालने है क्योंकि जाली के सामने हमारी जो जाली ही पड़ेगी तो हम यहाँ पे यह हमारा पांच वाल रो है तो हम पांच फंदे सीधे बुनेंगे उनको आगे करेंगे और एक दो तीन चार और यह पांच पांच फंदे हमने सीधे बुन लिए हैं उनको हम आगे लाएंगे यहाँ पे हम एक सीधा फंदा बुनेंगे और सेम प्रॉसेस जो हमने यहाँ से अस्टार्ट किया है उसी परकार से यह पूरी सिलाई जो है हमारी रो से वे कम्प्लीट होगी जो ह से हमने नौवी सिलाई तक का पैटर्न जो है कम्प्लीट कर लिया है और आप देखिए गारी सिलाई में क्या करना है नौवी सिलाई तक हमने बना लिया है गारी सिलाई अब आप देखिए आपकी नौवी सिलाई तक कम्प्लीट हो यह नहीं आप यहाँ सभी पता कर सकते हो जैसे देखिए यह जाली है हमारी तो यह हमारी बीच की जाली है तो एक दो तीन चार पांच पांच जालिया बन चुकी है यानि आपकी नौवी सिलाई जो है चट्थे जाली अब हमें 21 सिलाई में पड़ेगी और 12 सिलाई की हमारी डिजाइन ही है तो देखिएगा एक ग्रहमी सिलाई तो देखिए फ्रेंट्स पहला फंदा मुतार लेंगे और यहां पे हम पाथ फंदे सिधे बोलेंगे एक दो तीन चार पाँच छो सारी हमने छे फंदे सिधे बुने हैं और एक फंदे हमने उतारे हैं फिर उनको हम आगे करेंगे और यहां से हम क्या करेंगे इस वाले सिधे फंदे को हम इस परकार से पलट लेंगे left needle पे और ये सीधा फंदा और ये दो फंदे उल्टे हैं इन तीन फंदों को मिला करके हम इस परकार से हम एक फंदा बनाएंगे ध्यान रखेगा उन को हमें आगे ही रखना है और एक सीधा फंदा और दो उल्टा फंदा इन तीनों को मिला करके हमें इस प्रकार से एक जो है यहाँ पर सीधा फंदा बना लेना है फिर देखिए का ये वाला एक सीधा फंदा है और ये दो हमारे जो हैं उल्टे फंदा इसे हम इस प्रकार से पलाट लेंगी और फिर से इन तीन फंदों को मिला करके हमें एक सीधा फंदों और दो उल्टे फंदे इन तीर फंदों को मिला करके हम एक फंदा इस परकार से सीधा बनाएंगे यह हमनी यहाँ पर 6 फंदे का 2 फंदा किया है अब देखिएगा यह जो है 4 फंदे यह हमारे एक सीधे वाले फंदे बीच में 2 उल्टे और एक यह सीधे इन चारों को मिला करके हमें एक फंदा बनाना है तो यह सीधा दो उल्टा एक सीधा यह 4 फंदे हो गएं इस सीधे वाले फंदे को भी हमें एक साथ ही लेना है तो इन चारों को मिला करके आप एक साथ फंदा बनाना है ये देखे इन चार फंदों को मिला करके हमने एक फंदा बनाया देखे ये दो धारियां जो है सीधी वाली ये हमारा बीच वाला फंदा होगे तो दो धारियां हमारी इस सेट चल गई आट ये तो दो धारियां हमारी इस सेट आएगी तो आप देखे जैसे देखे ये ये फंदा हमारा इढ़ साए हाहा यह सीधे मारी इधर से गई है इत्स लॉज होई है ये इंदैसे दो गुआ और ये ऑमारा बीच में क्रियोट हो गया अब हम इधर से क्लोज करना है यह देखिए दो फंदा हमारा जो है यहां पर उल्टा है और एक फंदा सीधा तो आप हमें इधर से लेना है हमी यह देखिए हमें इस साइड से लेना है पीछे से इस प्रकार से और इन तीन फंदो का हमें एक फंदा सीधा बुनना है यह देखिए फिर हमें यह दो फंदे उ हमें एक फंदा करना है और वो भी इस प्रकार से पीछे से तो ये हमने कर लिया है ये देखिए हमारे सारे जो सीधे फंदे हैं वो बन करके रेडी हो गया है तो दो हमने इधर से क्लोज किया दो हमने इधर से क्लोज किया और ये बीच में हमने दो सीधे फंदो का हमने एक फं बने हैं पहले हमारे छे फंदे थे सीधे अब हमारे पांच हो गया है क्योंकि ये फंदा हमारा इसमें मिल गया है अब क्या करना है देखिए उनको हम आगे लाएंगे और उसके बाद हम 11 फंदे सीधे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा फंदे हमने बुन लिए हमने बताया था आपको कि हम जो वाली रोब बुनेंगे जिस रोग के हम बुनाई करेंगे उसमें उतने ही फंदे हमें बुनने होगे यह हमारी गार्मी रो है तो हमने 11 फंदे बुने है फिर से देखिएगा उनको हम आगे लेकर के आएंगे इस परकार से और यह सीधा फंदा जो है इसे हम इस परकार से पलट लेंगे और फिर इन हम दो फंदों का हम तीन फंदों को मिला करके हम एक फंदा इस प्रकार से सिधा बनेंगे ध्यान रखिएगा कि यहाँ जाली बाला जो है वो पैटर्न है तो हमें फंदे आज़े लाग करके एक सिधा फंदा बनना है ये हमने बुन लिया फिर देखिए ये सिधा फंदा और ये सिधा फंदा ये दोनों और ये बीच वाले दो चार फंदों को हम मिला करके एक फंदा बुनेंगे तो ये हम इस परकार से सिधे फंदे को पलट लेंगे और इन चारों फंदों को हम इस परकार से ये देखे हमने निडल पे लिया और इसे हम इस परकार से पलट लेंगे और एक फंदा हम इन चारों फंदों का बना लेंगे अब देखे ये दो फंदा आगे है और एक फंदा ये पीछे इन तीन फंदों को मिला करके हमें एक फंदा सीधा बुनना है पीछे से यह हमनी बुन लिया फिर देखे दो फंदे आगे और एक फंदे सीधे इन तीन फंदों को मिला करके फिर से हमें एक फंदा सीधा बुनना है लेकिन पीछे से हम बुनेंगे इस परकार से और फिर यहां पर हमारी जाली है यह जाली बुन करके हम 11 फंदे सिधे बुनेंगे और फिर से हम यही प्रोसेस रिपीट करेंगे रो 11 जो है इसी परकार से बनाएंगे हम रो 12 देखेएगा थोड़ा सा इसमें बदलना है हमें चेंज करना है यह देखेए फीरेंट बारामी रो गौर से देखिएगा पहला फंदा जो है हम इस प्रकार से उतार लेंगे और फिर हम 6 फंदे, 7 फंदे उल्टे बुनेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और ये 7, 7 फंदे हमने उल्टे बुन लिये हैं, अब देखिएगा, यहां में क्या करना है, हम 2 फंदे और उल्टे बुनेंगे, 1 और ये 2, ये 2 फंदे हमने उल्टे बुने, ये वाले जो हमारे सीधे वाले आये थे, उसके हमने 2 फंदे उल्टे बुने, अब देखिए यहां पे हम बीच में आ गये हैं, ये वाला जो है हमारा बीच का पैटर्न तो बीच में हम आ गए हैं तो यहां पर देखिए हमें क्या करना है उनको हम इस परकार से रखेंगे पीछे अब देखिए हमें बबल करेट करना है तो हम क्या करेंगे कि इस परकार से हम यहां पर फंदे लेंगे और इस परकार से हम करोसिय को निकाल लेंगे अब हम क्या करें इन को हम आगे लेकर कि आएंगे नीडिल से और ये आप जेतना बड़ा रख किनी बढल आपका ऊतना बड़ा बनेगा भॉल रखोलना चाहते हैं तो बड़े कृश्टे नियका देगा और यहां से हम उनको इस परकार से बापस निकालेंगे यह हमारा दो फिर हम इस परकार से रिपीट करेंगे यहां पर थोड़ी से आपको परिशानी होगी तीन चार और कोशिज किजेगा कि सारे फंदे एक बराबर में हो पांच, छे, इस परकार से साथ हो गया अब इन साथ फंदों को लेकर के हम एक वार इस परकार से हम निकाल लेंगे अब हम क्या करेंगे कि इन साथों फंदों को हम एक वार इस परकार से बनाएंगे और फिर इसे हम इस वाले फंदे पे हम इस परकार से पलट लेंगे और हम इसे राइट निडल पे हम चड़ा लेंगे इस परकार से और फिर उन को हम आगे लेकर के आएंगे और उन को हम आगे लेकर के आएंगे और पीछे वाला जो एक फंदा है इसे हम इस परकार से पलट लेंगे पीछे वाले एक फंदे को इस बवल वाले फंदे के उपर और फिर सारे फंदे जो हैं हम इस परकार से उल्टे बनाते हुए चलेंगे जो भी फंदे हैं सारे फंदे 12 रोमें में सारे फंदे उल्टे बनाने हैं बस बीच वाले जो फंदे हैं उस पे हमें बबल बनाना है आपको बबल कहां बनाना यह आपको खुद ही समझ में आ जाएगा बुनाई से देखे यह हमारा जो है पांच फंदे सीधे हैं तो दो हमने सीधे वाले फंदे जो है उल्टे इस साइड से बुन ले हैं यह तीसरा फंदा तो इसी पे हमें बबल क्रियेट करनी है फिर से हम उनको पीछे लेकर कर जाएगे इस परकार से और पीछे लेकर कर जाएगे या आगे ही रख लेंगे आपको जैसे तो भी दा लगे और फिर से हम इस परकार से लपेट लेंगे उनको और फिर हम इस वाले फंदे को लेंगे और यहां से हम बबल बनाना अस्टार्ट करेंगे एक दो तीन चार पांच छे और यह साथ इन साथ फंदो को अब हम इकठे एक साथ इस परकार से बुनेंगे और फिर इन साथ फंदो को हम इस परकार से लॉक कर लेंगे फिर इसे आप या तो डारेक्ट राइट निडिल पे चढ़ा लेजिए इसे सुविधा हो यह अमने डारेक्ट राइट निडिल पे चढ़ा लिया है अब हम क्या करेंगे पीछे वाले एक फंदे जो ने उल्टे बुने थे उससे हम इस पर पलट लेंगे और फिर हम उनको आगे ले करके आएगे और फिर सारे फंदे जो है इस प्रकार से हम उल्टे बनाते हुए चलेंगे फ्रेंट्स यह पूरी सिलाही इसी प्रकार से रोट वेल्थ जो है कंप्लीट होगी यह देखिए फ्रेंट्स यह हमने ट्वेल्थ रोग बना करके पूरी कंप्लीट कर लिए फ्रेंट्स यह देखिए इस प्रका वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहेगी थैंक्स पर बाचिंग फ्रेंड